हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ स्टाफ एक पराठा तो चलिए बनाना सुरू करते हैं मैंने यहाँ एक कटोरी लिया है मैदा चाहे तो आप कम जादा कर सकते हैं मैदे में मैंने यहाँ डाला है एक चोटी चमश नमक एक चोटी चमश चीनी और एक चमश ओईल और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी डालके एक स्मूथ डो रेडी कर लेंगे आटा या फिर मैदा स्प्रिंकल करके हम रोटी बना लेंगे सबसे पहले मैंने दो रोटी बना के रख लिया है अब हम लेंगे कटोरी और पहली रोटी उसके उपर हम रख लेंगे रोटी के उपर हम डालेंगे एक अंड़ा फोड़ कर उसके बार डालेंगे हम बारिक कटा हुआ प्याज हरी मिर्च हरा धनिया स्वादनुसर नमक अब हम दूसरी रोटी से ढख कर कवर कर देंगे आप इस तरीके से प्रेस करके रोटी को कट कर ले तवा गरम हो चुका है मैंने यहाँ डाला है एक चमश तेल और अच्छे से तवे पर फैला लेंगे कटोरी को उल्टा करके हम अपना स्टफ किया हुआ पराठा को पलट देंगे और तेल लगा कर फ्राइ कर लेंगे करना है सारा स्टफ पराठा बनके रेडी हो चुका है तो चलिए कट करके आपको भी दिखाते हैं कि अंदर कितना अच्छा पका है आप देख सकते हैं अंदर तक बहुत अच्छे से पक चुका है आप स्टफ पराठा को चटनी या फिर सौस के साथ खा सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक कमेंट शियर जरूर करे और चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल न भूले